Hey everyone, welcome back to my kitchen. Aaj Hum aapke saath शेयर करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनने वाला अंडा करी, जिसे हम बहुत ही इजी तरीके से बनाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें दो बड़े चम्मच तेल गरम करेंगे। यहाँ पर हम सरसों तेल का इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि सरसों के तेल में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए फिर हम इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे, साथ ही हम कुछ खड़े गरम मसाले और एक दो तेज़पत्ते डालेंगे। फिर हम इसमें दो साबुत लाल मिर्च डालेंगे और इन सबको कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। फिर हम इसमें दो कटे हुए प्याज ऐड कर देंगे। अब इन सबको हम अच्छे से चला लेंगे। इसे हम ढककर मीडियम फ्लेम कर देंगे और इसे अच्छे से सॉफ्ट होने तक पकाएंगे, क्योंकि यहाँ पर प्याज जितने अच्छे से सॉफ्ट होगा हमारी जो ग्रेवी है उतनी ही ज़्यादा रिच बनेगी। तो उसके लिए हमें फ्लेम को मीडियम कर देना है और इसे ढककर पकने देना है। इसे आप बीच-बीच में चलाते रहें। तो यहाँ पर अब पाँच से सात मिनट हो चुके हैं और जो प्याज है उसमें अच्छा सा कलर भी आ चुका है। तो यहाँ पर हम एक बड़े चम्मच जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड कर देंगे और खुले में ही इसे थोड़ी देर भून लेंगे, जिससे जो इसका कच्चापन है वो अच्छे से निकल जाएगा। तो जब अदरक लहसुन का पेस्ट अच्छे से भुन जाए फिर हम इसमें कुछ बेसिक मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इसमें हल्दी पाउडर डाल रहे हैं। यहाँ पर हम आधे चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक छोटे चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक बड़े चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच किचन किंग मसाला डालेंगे। अब इन सबको खुले में ही हम एक मिनट के लिए भून लेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो मसाले हैं वो जल सकते हैं, इसलिए हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। अभी हम यहाँ पर इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं ऐड करेंगे। इसके बाद हम इसमें दो बड़े साइज़ के कटे हुए टमाटर ऐड करेंगे, जिसके पानी के कारण जो मसाले हैं वो अच्छे से भुन भी जाएंगे और टमाटर भी हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। तो टमाटर डालने के साथ ही हम इसमें नमक भी ऐड कर देंगे, ताकि जो टमाटर हैं वो अच्छे से जल्दी सॉफ्ट हो जाएं। तो यहाँ पर हम टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड कर देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसे भी ढककर अच्छे से पकने देंगे। इसे ढककर पकाने से जो टमाटर हैं वो अच्छे से सॉफ्ट होंगे ही, साथ ही इसके जो मसाले हैं वो भी अच्छे से भुन जाएंगे। तो यहाँ पर लगभग आठ से दस मिनट हो चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो टमाटर हैं वो अच्छे से मैसी हो चुके हैं, लेकिन अभी मसाले थोड़े से और भुनने बाकी हैं। तो अभी मसालों को हम दो से तीन मिनट के लिए और भुनेंगे। जब इसमें साइड से ऑयल दिखने लगे तब मसाले हमारे अच्छे से पक चुके हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो मसालों को अच्छे से भुनने के बाद यहाँ पर हम इसमें दो आलू ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने आलूओं को अच्छे से पहले से बॉयल कर लिया था और इसे छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। यहाँ पर आलू डालना ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, पर मैं जब भी कभी अंडा करी बनाती हूँ तो उसमें आलू ज़रूर ऐड करती हूँ, क्योंकि आलू डालने से इसका फ्लेवर तो चेंज होता ही है, इसके साथ ही इसकी जो ग्रेवी है वो काफ़ी ज़्यादा रिच बनती है।
तो यहाँ पर आलू डालने के बाद हम इन सबको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर आलू और मसालों को भून लेंगे। साथ ही हम इसे हल्का सा स्पैचुला से ही मैश कर देंगे, जिससे इसकी ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी बनती है। तो आलूओं को थोड़ी देर मसालों के साथ ढककर भूनने के बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उसके अकॉर्डिंग आधा कप पानी अधिक डालें। तो यहाँ पर मैंने पहले डेढ़ कप पानी डाला था, मुझे थोड़ा कम लगा तो आधा कप और पानी डाला। अब इन सबको हम अच्छे से बॉयल आने देंगे। तो पानी डालने के बाद हम इसे ढक देंगे और इसे ग्रेवी को थोड़ी देर पकने देंगे। तो जब तक हमारी ग्रेवी पक रही है तब तक हम अंडे को तैयार कर लेते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर हम एक पैन लेंगे। तो पैन जब अच्छे से गर्म हो जाए फिर हम इसमें एक चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और तेल को भी हम अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल को गर्म होने के बाद हम अंडे लेंगे। यहाँ पर मैंने बॉयल अंडे लिए हुए हैं। इसे हम चाकू से हल्का हल्का सा ऊपर से कट का निशान लगाएंगे। तो अंडे के चारों तरफ हम कट का निशान लगाएंगे और एक एक करके सारे अंडे इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने टोटल पाँच अंडे लिए हैं। अब अंडे डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे थोड़ी देर के लिए भून लेंगे, जिससे जो अंडे हैं उसमें एक अच्छा सा कलर आ जाए। तो अंडों को हम हल्का हल्का ही फ्राई करेंगे। जब इसमें हल्का सा कलर आ जाए फिर हम यहाँ पर कटे हुए अदरक और लहसुन ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने पाँच से छः लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक के टुकड़े को लंबाई में काट लिया है। इसके साथ ही हम इसमें एक बड़े चम्मच कसूरी मेथी ऐड करेंगे और इन सबको थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। इन सबको भून के डालने से जो अंडा करी का टेस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पर जो अंडे हैं और मसाले अच्छे से भून चुके हैं। अब हम चलते हैं अपने ग्रेवी की तरफ। तो यहाँ पर जो ग्रेवी है उसमें भी अच्छे से उबाल आ चुका है और ये अच्छे से पक भी चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये काफ़ी ज़्यादा थिक हो चुकी है, जितनी की हमें चाहिए। इसकी ग्रेवी को हम बहुत ज़्यादा थिक नहीं बनाते हैं, थोड़ा सा पतला रखते हैं, क्योंकि ये राइस के साथ खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर ग्रेवी पक चुकी है। अब हम इसमें आधे चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। साथ ही हम इसके जो हमने अंडे फ्राई करके रखे हैं मसालों के साथ वो भी इसमें ऐड कर देंगे और फिर से एक बार इन सबको अच्छे से चला लेंगे और इसे ढककर फ्लेम को थोड़ा सा मीडियम करके इसे दो तीन मिनट के लिए और पका लेंगे, ताकि जो गरम मसाले का फ्लेवर है वो अंडे में अच्छे से घुल सके। ये अंडा करी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप एक बार इस तरीके से अंडा करी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। लास्ट में इसमें फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया डालें और इसे गर्मा गर्म सर्व करें। तो आप भी एक बार इस तरीके से अंडा करी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। साथ ही अगर आपको वीडियो अभी अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.